Hello guys, welcome back to YouTube channel SKM study. मैं हूं आपका एजुकेटर शिव मिश्रा और हम लोग चीजों को देखते भी जाएंगे ना यार, पढ़ते भी जाएंगे जो आपकी बोर्ड में आने वाले हैं। तो आज हम लोग पढ़ेंगे आना आने वाला इंपॉर्टेंट आपका लेटर। जी हाँ, मैंने आपको टॉपिक पढ़ाया था ना पचास, मैंने फिजिक्स का टॉपिक मतलब कि अधिकतर तैयार करवा दिया है और हो रहा है। मैक्सिमम चार से पाँच दिनों में आपको जो पचास टॉपिक मैंने फिजिक्स का आपसे प्रॉमिस किया था ना देने का, वो मैं बनवा दिया हूँ सर से, वो आपको मिल जाएगा पढ़ने के लिए, ठीक है ना। तो टेंशन मत लेना, सारे विषय की तैयारी आपको यूट्यूब से मैं करवा दूंगा। लेकिन एक बात और है, क्या वो आप पेपर पढ़ना चाहते हैं जो बोर्ड में आएगा? नो डाउट आपको यूट्यूब पे तो हम पढ़ाएंगे पढ़ाएंगे, लेकिन उसके लिए महाभारत बैच अभी से ज्वाइन करिए ना यार। महाभारत बैच भाई साहब स्पेशल टारगेटेड आपके लिए है, मात्र मात्र एक सौ एक रुपए में। वही पेपर पढ़े सर जो आपके पेपर एग्जाम में आए, वही क्वेश्चन पढ़े जो बोर्ड में आए, क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं है। अगर आपको कंप्लीट कोर्स भी करना है तो वहां पे आपको सारा कोर्स भी है, कोई दिक्कत नहीं ऑलरेडी, बट वहां पे मैं लाइव वो सॉल्व कराऊंगा जो आपके बोर्ड में छपेगा। तो जाइए महाभारत बैच को ज्वाइन करिए, सभी विषय आपको एक सौ एक रुपए में मिल जाएगा, PDF भी मिल जाएगा, वीडियो मिल जाएगा, मैं लाइव पढ़ाऊंगा, कोई आपको अन्य से कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। महाभारत बैच के अंदर link in the description box, जाइए महाभारत बैच से जुड़िए, मात्र मात्र एक सौ एक रुपए में आप सभी के लिए है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं होगा। मैं वहां पे लाइव पढ़ाऊंगा, सेपरेटेड चीजें पढ़ाऊंगा एप्लीकेशन के अंदर, एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। एक चीज और, PDF के लिए आपको Telegram Channel ज्वाइन करना है। Telegram Channel का लिंक क्या है, डिस्क्रिप्शन, टेलीग्राम जो चैनल का नाम है एस, और Telegram Channel डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया गया है, जाकर Telegram Channel SKM study को जरूर जरूर से जरूर ज्वाइन करिए। वहां पर आपको सारे पेपर ऊपर मिल जाएंगे। आपको पता है सर, जितना भी ये दे रहे हैं ना इधर उधर के नोट्स वोट्स, वो तो मैं उतने ज्यादा ही फ्री से फ्री सेवा में भाई साहब टेलीग्राम पे दे चुका हूँ। है बहुत सारे वहां पे PDF, प्रीवियस ईयर पेपर सबको टेलीग्राम पे आपको उपलब्ध करवा देंगे, टेंशन मत लीजिएगा। जाके Telegram channel SKM study join करिए, link in the description box, और हाँ महाभारत बैच को ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है ना। चलिए सर, यहाँ पे देखिएगा दो इंपॉर्टेंट है, एक को सॉल्व करेंगे, एक आप करेंगे। ये अगर देखें तो दो हज़ार तेईस और दो हज़ार चौबीस बोर्ड में आपका बना हुआ प्रश्न है। दो हज़ार तेईस और दो हज़ार चौबीस बोर्ड में बना हुआ आपका प्रश्न है। प्रश्न क्या है ध्यान दीजिएगा, मतलब लेटर है सर, और ये लेटर आपके बोर्ड में सर दस नंबर का आता है। आखिरकार सर इंग्लिश का पेपर है सौ नंबर का है, कितने नंबर का है सर? सौ नंबर का अंग्रेजी का पेपर है, तो उसमें हमें तैंतीस नंबर पास होने के लिए कम से कम नंबर की जरूरत पड़ेगी। तो सौ में से तैंतीस नंबर कैसे आएगा? आप लेटर तैयार कर लो, आर्टिकल तैयार कर लो, सेंट्रल आइडिया तैयार कर लो, कम से कम आपका तैंतीस नंबर से ज्यादा नंबर आपका कवर हो जाएगा। बाकी महाभारत बैच तो आपके लिए है रामबाण इलाज, जाइए ज्वाइन करिए यार। पता नहीं किसका आप वेट कर रहे हैं अभी तक, पता नहीं कितने हजार बच्चे ज्वाइन करके पढ़ रहे हैं और आप है कि यार क्या ही बताएं अब, क्योंकि वो पेपर पढ़ी हमारे साथ लाइव जो आपके बोर्ड में आएगा, टेंशन ना लो, ठीक है ना। चलिए सर, यहाँ पे क्या है, write a letter to the editor of a national daily showing your concern over high rise in water tax. पहला तो ये आगे हो गया। अगर मान लीजिए पेपर में ये आर्टिकल लेटर नहीं आ रहा है तो आप ये लेटर लिख सकते हैं। लेटर क्या है? Write a letter to the principal of your college for a free studentship to enable you to study further. तो आपके पेपर में दो लेटर आएगा, दोनों में से कोई एक लेटर सॉल्व करना रहेगा, चाहे ये करिए चाहे ये करिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए सर, तो हम लोग यहाँ पे करेंगे, हम लोग जो सर यहाँ पे लेटर करने वाले हैं, इसका मैंने आपको पहले ही करवा दिया था, इसका मैं आपको पहले ही करवा दिया था, और आज की इस video में हम लोग सर इस पर हम लोग लेटर सॉल्व करेंगे। ये लेटर सर किस पर आया हुआ है, ध्यान देना, write a letter to the principal of your college for a free studentship to enable you to study further. ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी अपने आप में सर इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पेपर में क्या होता है सर, रिपीट होता है, ठीक। चलिए यहाँ पे लिखेंगे सर आंसर, क्या लिखेंगे सर जी, यहाँ पे लिखेंगे आंसर, क्या लिखेंगे सर जी, आंसर। फिर आगे लिखेंगे आप लोग डियर, क्या लिखेंगे सर, डियर लिखेंगे, क्या लिखेंगे, डियर। किसके लिए लिख रहे हैं लेटर, प्रिंसिपल के लिए, तो क्या लिखेंगे सर जी, principals, dear principals G G I C inter college UP, G G I C inter college UP. यहाँ पे अपना कॉलेज का नाम लिख दीजिएगा, जिस आप कॉलेज पढ़ते हैं वो कॉलेज यहाँ पे नाम लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। तो आप यहाँ पे कॉलेज का नाम, फिर यहाँ पे लिखेंगे सब्जेक्ट। सर ये लिखना इंपॉर्टेंट होता है, सर ये लिखना इंपॉर्टेंट होता है, आप इसको जरूर लिखिए सर, इसकी मत करिएगा सर, इसको आप जरूर लिखेंगे। अच्छा सर कैसे, हाउ सर कैसे इसको लिखेंगे, तो इसका आंसर आपको इसी मिलेगा। देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे देखिए college for free studentship to enable you to study further. तो हमें सर जी किस पर लिख रहे हैं यहाँ पे, मतलब जो हमारा स्टूडेंट फ्री है, हाँ फ्री स्टूडेंटशिप के लिए हम लोग यहाँ पे अपना क्या लिख रहे हैं सर जी, लेटर लिख रहे हैं। तो यही यहाँ पे लिख दीजिए, क्या लिख देंगे, ध्यान दीजिए, यहाँ पे लिख देंगे आप लोग request for a free studentship, request for a free studentship, ठीक है ना। उसके बाद लिखेंगे यहाँ पे I hope this letter finds you well, I am facing financial constraint that jeopardize my ability to continue my studies. I kindly request you consideration for a free studentship given my commitment to academic and active involvement in college activities. बस इतना से इतना याद कर लो। उसके बाद नीचे याद करो, नीचे क्या लिखेंगे, नीचे आप लिखेंगे जो मैं बता रहा हूं, बस इतना लिख दीजिए और आराम से आपका मिल जाएगा यार। I assure you of my I assure you of my continued dedication and contribution to the college community. Your support will make a significant impact on my education, on my education. फिर नीचे लिखेंगे थैंकिंग, या फिर थैंकिंग यू लिख सकते हैं, या फिर थैंकिंग यू नहीं लिख रहे हैं तो ये लिख सकते हैं thank you for your time and consideration, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे लिख लेंगे सिंसियरली एक्स वाई जेड, और आपको कुछ भी नहीं लिखना है। इतने में आपका सर लेटर जो है तैयार हो गया। इतने में क्या है सर, लेटर यहाँ पे आपका क्या हो गया, तैयार हो गया। ये सर दो आने वाले सर, छपने वाले सर जी मैं लेटर बताया हूं। पहला letter, write a letter the editor of a national daily showing your concern over high rise in water tax, ये हो गया। दूसरा सर आपके पेपर में आएगा, मान लीजिए नहीं कर पा रहे हैं, अथवा में यहाँ पे अथवा करके आया, दस नंबर का आएगा, अथवा में यहाँ पे देगा write a letter to the principal of your college for a free studentship to enable you to study further. दोनों में से कोई एक करिए, काम खत्म, और आपको कुछ भी नहीं करना है, ठीक। फिर नीचे मैंने आपको फॉर्म बताया भैया, dear principal GGIC inter college UP, फिर यहाँ पे सब्जेक्ट लिखना है रिक्वेस्ट फॉर स्टूडेंटशिप, ये लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप सब्जेक्ट हेडिंग डालकर नहीं लिखते हैं तो सर समझ लीजिए नंबर कट जाएगा। तो कोशिश करें सर जी कि आपका नंबर ना कटे, बल्कि आप सर क्या लिख कर आए वहां पे, सब्जेक्ट जरूर जरूर लिख कर आए। फिर यहाँ पे जो मैं बताऊं यही लिख दीजिए, लास्ट में ये लिख दीजिए, फिर सिंसियरली एंड यहाँ पे एक्स वाई जेड, यहाँ पे हाँ थैंकिंग यू भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पे ये भी लिख सकते हैं, बट ये लिख देंगे तो ज्यादा सही रहेगा। बस ये आपका आपका लेटर रहा भैया, तैयार कर लीजिए और हम आपकी पूरी तैयारी करवा देंगे, टेंशन मत लीजिए कि यूट्यूब पे तो करवा रहे हैं, बट आपको पेपर PDF उडीएफ चाहिए, क्योंकि हर यहाँ का चीज़ का PDF वहाँ पे नहीं मिल पाता ना, वो आने वाले गेस्ट पेपर पीवाईक्यू का पेपर PDF उडीएफ आने वाला सब कुछ वो आपको महाभारत बैच के अंदर ही मिल जाएगा। तो जाइए वहाँ से आप ज्वाइन करिए महाभारत बैच को, साथ ही साथ आपको टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे PDF उडीएफ मिल जाएगा, ठीक है ना। मिलते हैं नेक्स्ट video में दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय। लेकिन आपसे एक चीज कहना भूल गया, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए।